Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपीएससी संघ लोक सेवा आयोग means Union Public Service Commission की न्यू अपडेट के online form fill up process के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये अपडेट है यूपीएससी में, ये फ्रेंड्स आपके जारी की गई है one time registration means OTR for examination of UPSC. तो फ्रेंड्स यूपीएससी में जो भी अब अपकमिंग वैकेंसीज आपकी आएंगी उसके लिए आपको friends one time registration means OTR form यहाँ पर अप्लाई करना है। कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या आपकी प्रोसेस रहेगी UPSC OTR 2022 के लिए, इसके बारे में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। और यहाँ पर फ्रेंड्स इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम के लिंक पर, जहां पर जाकर फ्रेंड्स आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। आपको इंपॉर्टेंट डेट्स मिल जाएंगी, बेनिफिट मिल जाएंगे, कैसे अप्लाई कर सकते हैं और साथ में अप्लाई का लिंक, आपको सारी जानकारी यहां पर देखने को मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथ में फ्रेंड्स आप Jobrasta डॉट कॉम पर भी विजिट कर सकते हैं और आगे की अपडेट्स के लिए। तो फ्रेंड्स बात करते हैं यहाँ पर UPSC OTR one time registration 2022 form के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए यूपीएससी ने फ्रेंड्स ये प्रेस नोट जारी किया है 18 अगस्त 2022 को, जहां पर आपसे कहा गया है कि जो यूपीएससी है वो फ्रेंड्स एक लॉन्च कर रही है service one time registration means OTR platform, जो कि फ्रेंड्स यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं 24/7। इसमें फ्रेंड्स जो कैंडिडेट हैं उनको फ्रेंड्स बार बार अपनी डिटेल्स Online Form में अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, वो अपनी बेसिक पर्सनल डिटेल्स को फिल कर सकते हैं आपके ओटीआर में। और उसके बाद जब भी इसकी जो भी नोटिफिकेशन आपकी जारी होगी उसमें फ्रेंड्स आप ओटीआर के माध्यम से आप इसमें आवेदन कर पाएंगे, जिससे आपको बार बार जो अपडेट्स हैं वो आपको करने की जरूरत नहीं होगी। बस ये ध्यान रखिएगा, जो भी ओटीआर प्लेटफॉर्म पर आप रजिस्ट्रेशन करते हैं, अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन देते हैं, वो बिल्कुल सही सही होनी चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है बिल्कुल ध्यान से इसे फिल करें, क्योंकि आने वाली जो वैकेंसीज होगी उसमें फ्रेंड्स आप इस ओटीआर के माध्यम से ही फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो इसलिए फ्रेंड्स यूपीएससी का ओटीआर का जो पोर्टल है यह बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके लिए फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने यूपीएससी संघ लोक सेवा आयोग का ओटीआर का जो पोर्टल है वो आपके सामने ओपन हो जाता है। यहाँ पर देखिए चार सेक्शन है जिसमें आप इस फॉर्म को फिल करेंगे। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे, लॉगिन करेंगे, वेरिफिकेशन करेंगे और उसके बाद डैशबोर्ड आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पर आपको लॉगिन सेक्शन दिया गया है। लॉगिन आप मेल आईडी के माध्यम से, मोबाइल नंबर के माध्यम से या ओटीआर आईडी के माध्यम से आप कर सकते हैं। अब मेल आईडी या ओटीपी आपके पास कब आएगी, जब आप यहाँ पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। यहाँ पर आपको देखिए ओटीआर के जो बेनिफिट्स हैं वो आपको दिए गए हैं, जिसमें देखिए आपको यहाँ पर जो डिटेल्स है वो ओनली एक बार ही फिल करनी है, एक बार ही डॉक्यूमेंट आपको शो करने हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो ओटीआर है वो आप कभी भी कभी भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स जो भी आपका ट्रैफिक होता है इसकी वेबसाइट पर वो भी आपका कम हो जाएगा, सर्वर पर लोड भी कम हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा टाइम इसमें फॉर्म फिल करने में आपको नहीं लगेगा। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले अब आपको बात करते हैं इसके रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की कि यूपीएससी के पोर्टल पर ओटीआर का जो न्यू रजिस्ट्रेशन है रजिस्ट्रेशन है वो आप कैसे कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक लिंक मिलता है न्यू रजिस्ट्रेशन का, आप इस लिंक पर क्लिक कर देंगे। रजिस्ट्रेशन लिंक पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ओटीआर का रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपसे पूछा गया है नाम, तो फ्रेंड्स आपको आपका जो नाम है वो आपको एंटर करना है। आप अपना जो नाम है वो आप यहाँ एंटर करेंगे और उस नाम को फ्रेंड्स यहाँ पर वेरीफाई कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको आपका जो पूरा नाम है, फुल नेम है, वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना होगा। ये फ्रेंड्स यहाँ पर एंटर करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके यहाँ पर जेंडर का। तो आपको फ्रेंड्स जो नेक्स्ट सेक्शन है जेंडर का, इसमें आपको जेंडर सेलेक्ट करना होगा, जेंडर को आपको वेरीफाई करना होगा। इसके बाद है आपका DOB means date of birth, तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको इस डेट ऑफ बर्थ को आपको दोबारा से वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए दो दो बार आपसे यहाँ पर डिटेल्स को फिल करवा रहा है, जिससे कोई भी गलती ना हो। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना है फादर नेम और इसके बाद आपको देना है यहाँ पर मदर नेम। और ये भी फ्रेंड्स आप यहाँ पर जब इसको डिटेल्स को एंटर करेंगे, ये आप दो दो बार यहाँ पर एंटर कर कर वेरीफाई करेंगे। इसके बाद नीचे है माइनॉरिटी स्टेटस। माइनॉरिटी स्टेटस में अगर आप यस करते हैं तो आपको यहाँ पर मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, बुद्ध, आपका जो आपका जेरोनिस्ट है, जैन जैन है, इसमें से आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। नहीं है तो आप नो कर सकते हैं कि आप माइनॉरिटी कम्युनिटी में नहीं आते। आपका मोबाइल नंबर और मेल आईडी आपको देनी है और ये ध्यान रखिएगा जो भी मोबाइल नंबर और जो भी मेल आईडी आप यहाँ पर देते हैं वो फ्रेंड्स आपके एक्टिव एंड वैलिड होने चाहिए। इसके अलावा कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर या अल्टरनेटिव मेल आईडी है तो वो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं, पर आपका जो एक्टिव मोबाइल नंबर है और मेल आईडी है वो आपको यहाँ देना होगा। इसके बाद है बोर्ड का एग्जामिनेशन रोल नंबर। अब जो रोल नंबर है वो क्लास टेंथ का आपको यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स जब आपने रोल नंबर को आप फिल कर देंगे, इसके बाद है सिक्योरिटी क्वेश्चन। सिक्योरिटी क्वेश्चन में आपको सबसे पहले यहाँ पर देखिए what is your favourite subject, childhood name, या फिर आपका सिटी या विलेज जहाँ पर आप पैदा हुए हैं, मदर का बर्थ प्लेस क्या है, ग्रैंडफादर का ऑक्यूपेशन क्या है, फेवरेट कलर क्या है, फेवरेट डिश क्या है, फेवरेट ऑथर क्या है या स्पोर्ट्स पर्सन क्या है। आप यहाँ पर कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें और उसके बाद उसका आंसर आप यहाँ दे सकते हैं। ऐसे ही फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन सेलेक्ट करना है और उसका आंसर आपको यहाँ पर देना है। ये देने के बाद फ्रेंड्स नीचे मिलता है आपको ये कैप्चा कोड, तो आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और कैप्चा कोड फिल करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का। आप इस सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। सबमिट करने से पहले फ्रेंड्स एक बार डाटा को चेक कर ले, वेरीफाई कर ले। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो आप यहाँ से सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट पेज ओपन होगा जो है फ्रेंड्स यहाँ पर रजिस्ट्रेशन प्रीव्यू का। तो आपने जो भी डिटेल्स यहाँ फिल की हैं, अगर आपको लगता है गलती हो गई है आप अपडेट कर सकते हैं।
अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो आप इस I agree वाले सेक्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है आपके ओटीपी वेरिफिकेशन का। तो यहाँ पर देखिए जो भी मोबाइल नंबर आपने एंटर किया है उस मोबाइल नंबर पर और जो भी मेल आईडी आपने दी है मेल आईडी पर आपको फ्रेंड्स एक ओटीपी मिलेगी। वो ओटीपी फ्रेंड्स पाँच मिनट के लिए वैलिड है, तो आप यहाँ पर उस ओटीपी को डाल सकते हैं। अगर ओटीपी नहीं आई है तो आप रिसेंड भी ओटीपी कर सकते हैं। तो ओटीपी यहाँ पर एंटर करने के बाद आप इस सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपका OTR है वो कंप्लीट हो जाएगा। OTR कंप्लीट होने के बाद फ्रेंड्स एक पेज आएगा OTR का, जिसमें आप OTR की जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आप अपने पास रख सकते हैं। अब यहाँ पर लॉगिन करने के लिए आपको मेल आईडी ऑप्शन मिलता है, या फिर आप मोबाइल नंबर या फिर आप OTR ID, इनमें से कोई भी एक ऑप्शन आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो आप जो आपकी ओटीपी है वो आप गेट ओटीपी कर सकते हैं और ओटीपी डालने के बाद फ्रेंड्स आप इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करेंगे और उसके बाद आप यहाँ से इसमें लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप लॉगिन हो जाएंगे अपने पोर्टल पर और लॉगिन होने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक न्यू पासवर्ड क्रिएट करना होगा। न्यू पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो पासवर्ड फ्रेंड्स कम से कम आठ कैरेक्टर का हो। इसमें आपका upper case, lower case, numerical digit और स्पेशल कैरेक्टर आपके उस पासवर्ड में होने चाहिए। अगर फ्रेंड्स सैंपल के तौर पर बात करें तो देखिए आप अपर केस यूज कर सकते हैं, आप स्मॉल लेटर्स यूज कर सकते हैं, आप नंबर्स यूज कर सकते हैं और आपको कोई भी special character at the rate, star, hash आपको यूज करना होगा उस पासवर्ड में। तो जिस तरह से सैंपल मैंने आपको दिया है ये सभी डिटेल्स आपको इस पासवर्ड में इंक्लूड करनी होगी। पासवर्ड बनाने के बाद फ्रेंड्स आपको सबमिट क्यूरी का ऑप्शन मिलता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका फ्रेंड्स जो आपका पोर्टल है, डैशबोर्ड है, ये आपके सामने ओपन हो जाता है। तो आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस मिल जाते हैं आपके Online Form को अप्लाई करने के लिए। डैशबोर्ड यहाँ पर मिल जाता है जो कि आप यहाँ चेक कर सकते हैं। लेटेस्ट नोटिफिकेशन का सेक्शन मिल जाता है, तो अभी यहाँ पर कोई भी वैकेंसी ऑनगोइंग नहीं है जिसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाद में फ्रेंड्स जब भी आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो लेटेस्ट नोटिफिकेशन में ऑनगोइंग वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी। अभी यहाँ पर अपकमिंग नोटिफिकेशन का एक लिंक है, तो यहाँ पर देखिए आपको कैलेंडर दिया गया है जो कि वैकेंसीज आने वाली है, जिसकी डिटेल्स आपको यहां पर दी गई है। जब भी आपके फॉर्म आएंगे उसकी अपडेट आपको यहां पर मिलेंगी। जैसे यहां पर चौदह नौ दो हज़ार बाईस को आपका इंजीनियरिंग सर्विस प्री एग्जाम दो हज़ार तेईस का फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा, जो कि आप इसके जरिए फिल कर पाएंगे। यहां पर अपनी स्टेटस आप चेक कर सकते हैं, कौन कौन से फॉर्म आपने फिल किए हैं। पासवर्ड चेंज करना चाहें तो पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, अपने प्रोफाइल को चेक करना चाहें तो प्रोफाइल आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन की जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाती है और जो भी प्रोसेस मैंने आपको यहाँ बताई है वो फ्रेंड्स आप स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस करें, को फॉलो करें, जिससे आपको कोई भी दिक्कत ना हो। जब भी इसका फॉर्म अप्लाई का वीडियो आएगा फ्रेंड्स वो भी आपको अवेलेबल कराया जाएगा, जिससे आप अप्लाई कर पाएंगे जो भी ऑनगोइंग वैकेंसीज आपकी होंगी। तो यहाँ पर जो भी अपडेट्स मैंने आपको प्रोवाइड की हैं ये फ्रेंड्स आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल है, एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.